आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मेथी और पनीर के साथ बनने वाली बहुत ही अमेजिंग रेसिपी methi chaman paneer की, जो कि रेस्टोरेंट में बहुत ही ज़्यादा डिमांड में होती है। Hi everyone, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे methi chaman paneer, वो भी बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसे। क्रीमी और मज़ेदार methi chaman paneer restaurent में बहुत ज़्यादा पसंद किए जाते हैं और बहुत ज़्यादा ऑर्डर किए जाते हैं। तो आज हम बनाएंगे बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसे methi chaman paneer. तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। methi chaman paneer बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हुए हैं 250 ग्राम फ्रेश मेथी। ये मेरे गार्डन की मेथी है। तो यहाँ पे इस तरह से जो डंडिया आप देख रहे हैं वो मैं नहीं निकाल रही हूँ, क्योंकि ये गार्डन की मेथी है इसलिए बिल्कुल फ्रेश है और डंडिया बिल्कुल सॉफ्ट है। अगर आप मार्केट वाली मेथी ले आते हैं तो ज़रूर ये इस तरह की डंडिया जो है निकाल दें आप और सिर्फ पत्तों के साथ इसे बनाएं। तो यहाँ पे देखिए मेथी को मैंने अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है। अब इसे हमें बारीक काट लेना है। तो सारी मेथी हम बारीक बारीक काट लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मेथी की मैंने बारीक चॉपिंग कर ली है और मेथी हमारी रेडी है। अब यहाँ पे मैंने लिया हुआ 250 ग्राम पनीर और उसे भी क्यूब्स में हम कट कर लेंगे। तो थोड़े से बड़े साइज़ में मैंने इसे कट किया है क्योंकि इसे हमें फ्राई करना है, मतलब शैलो फ्राई करना है, इसलिए थोड़े से बड़े पीसेस में मैंने इसे कट किया है। तो सारे पनीर को इस तरह से क्यूब्स में मैंने कट कर लिया है। अब पनीर और मेथी दोनों ही रेडी हो गए हैं। तो सबसे पहले पनीर को हम शैलो फ्राई करते हैं। तो इसके लिए मैं ले रही हूँ एक पैन और उसमें मैं डाल दे रही हूँ ऑयल। तो यहाँ पे मैं इसे मस्टर्ड ऑयल में बना रही हूँ। आपको जो भी ऑयल पसंद हो या जो भी ऑयल खाते हो उसमें बना सकते हैं। ऑयल के गर्म होने के बाद हम डाल देंगे थोड़ी सी हींग और थोड़ा सा नमक। पैन को मैंने थोड़ा सा घुमा लिया है और इसमें हम पनीर डाल के फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हमें शैलो फ्राई करना है पनीर को। दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा गोल्डन ब्राउन आने तक पनीर को हमें फ्राई कर लेना है। अब इस तरह से पैन को घुमा देंगे और थोड़ा सा पनीर को फ्लिप कर लेंगे ताकि ये दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाए। तो यहाँ पे इस तरह से देखिए सारे पनीर मैंने फ्लिप कर लिए हैं और दोनों ही साइड से बराबर से गोल्डन ब्राउन कर लिया है। तो पनीर हमारे सिक चुके हैं। अब ऐसे में पनीर थोड़े से हार्ड हो जाते हैं तो आप क्या करिए, मैं एक बहुत ही अच्छी ट्रिक आपको बताने जा रही हूँ। इसके लिए पनीर को हम डाल देंगे गर्म पानी में। तो एक बोल में मैं डाल रही हूँ उबला हुआ पानी और इसी के साथ साथ इसमें डाल दूंगी मैं थोड़ा सा नमक। इस नमक वाले पानी में हम पनीर डाल देंगे। इससे हमारे पनीर बिल्कुल भी हार्ड नहीं रहेंगे, अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा इसे मिक्स कर दिया है। अब एक पैन में मैं डाल रही हूँ प्याज। तो यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज़ के प्याज डाल दिए हैं। इसी के साथ साथ मैं डाल रही हूँ करीब 60 ग्राम के आसपास काजू। आ, ये काजू आधा कप या 60 ग्राम के आसपास मैंने ऐड किए हैं। इसमें मैं डाल रही हूँ करीब एक कप पानी और इसे हमें सॉफ्ट होने तक पकाना है, मतलब प्याज और काजू को हमें सॉफ्ट होने तक पका लेना है। तो यहाँ पे इस तरह से इसे कवर कर देंगे हम ताकि प्याज और काजू अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं।
तो यहाँ पे देखिए पानी भी ड्राई हो चुका है और प्याज और काजू भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसका हमें बनाना है पेस्ट। तो इसके लिए सबसे पहले इसे हम पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पे इसे हम ठंडा होने देते हैं, उसके बाद ही हम इसका पेस्ट बनाएंगे। यहाँ पे ठंडा होने के लिए मैंने एक बोल में इसे निकाल लिया था और ये अब ठंडा हो चुका है, तो इसे डाल देंगे हम मिक्सर जार में और इसका हम पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पे काजू और प्याज का मैंने पेस्ट बना लिया है, पेस्ट हमारा रेडी है। एक पैन में मैं डाल दूंगी ऑयल। तो यहाँ पे भी मैं मस्टर्ड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ, आप जो सा भी ऑयल खाते हो उसे ले सकते हैं। अब ऑयल गर्म हो चुका है तो हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हींग। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक पिंच हींग। इसी के साथ साथ मैं डाल रही हूँ आधा टीस्पून साबुत जीरा। इसी के साथ साथ मैं डाल रही हूँ एक तेज पत्ता। यहाँ पे एक डाल दिए मैंने बड़ी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा और तीन से चार लौंग। और यहाँ पे मैं डाल दिए तीन छोटी इलायची। मसालों को थोड़ा सा चटकने देंगे। अब मसालों के चटकने के बाद हम इसमें डाल देंगे करीब दो टेबलस्पून बारीक कटी हुई लहसुन। लहसुन का टेस्ट इसमें बहुत ही अमेजिंग लगता है। तो यहाँ पे लहसुन को थोड़ा सा सौटे करने के बाद हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ अदरक। तो यहाँ पे एक टेबलस्पून बारीक कटा हुआ अदरक मैंने डाल दिया है। इसे हम थोड़ा सा सौटे करेंगे। हमें इसे ब्राउन बिल्कुल भी नहीं करना है, मतलब कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है। यहाँ पे मैंने डाल दी है बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो हरी मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग ऐड करें, जितना आप तीखा खाना पसंद करते हो। मैंने यहाँ पे सिर्फ दो हरी मिर्च ऐड की है। अब यहाँ पे हम मेथी ऐड कर देंगे जो हमने बारीक काट के रखी हुई थी। मेथी को हमें तीन से चार मिनट तक भून लेना है। तो देखिए अभी मेथी की क्वांटिटी काफ़ी कम हो गई है और इस तरह से भून लेने से मेथी की कड़वाहट भी ख़त्म हो जाती है, मेथी कड़वी नहीं रह जाती, तो बच्चे भी आराम से इसे खा लेते हैं। अब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ आधा टीस्पून हल्दी का पाउडर, आधा टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर। इसे भी हम मेथी के साथ थोड़ा सा पका लेंगे। तो बस हमारी मेथी अच्छे से भुन चुकी है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे काजू और प्याज का पेस्ट जो हमने बना के रखा था। थोड़ा सा पानी के साथ मैंने मिक्सर जार को क्लीन भी कर लिया है। तो प्याज और काजू को हमने ऑलरेडी पहले से ही पका रखा है। तो बस मेथी के साथ हम इसे एक से दो मिनट तक भून लेंगे, इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है। अब इसमें हम ऐड करेंगे फिटी हुई दही। यहाँ पे मैंने 250 ग्राम दही ली है जिसे मैं अच्छे से फेंट ले रही हूँ। यहाँ पे इस बात का भी ध्यान रखें कि दही को फेंट के ही ऐड करें और दही खट्टी बिल्कुल भी ना लें। तो अब दही को हम इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे दही मैंने ऐड कर दी है और फ्लेम को कर दिया हाई पे और इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे। तो इस स्टेज पे फ्लेम को हाई पे ही रखें ताकि दही फटे ना और दही को हमेशा फेंट के ही ऐड करें।
अब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून नमक। नमक ज़्यादा नहीं ऐड करें, नमक पहले चेक कर लें उसके बाद ही ऐड करें, क्योंकि हमने पनीर में भी नमक ऐड कर रखा था, तो इसलिए मैंने यहाँ पे एक टीस्पून ही नमक ऐड किया है। अब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून शुगर। शुगर ऐड करने से जो दही का खट्टापन भी होगा वो बिल्कुल निकल जाएगा। हमें इसका थोड़ा सा खट्टा मीठा सा टेस्ट चाहिए, इसलिए यहाँ पे मैंने शुगर ऐड की है। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ आधा टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर, आधा टीस्पून सौंफ का पाउडर। तो यहाँ पे इसे भी हम इस तरह से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे मैं ऐड करूँगी पनीर। तो यहाँ पे जो फ्राई करके पनीर मैंने रखे हुए थे वो मैं ऐड कर दूँगी। तो पानी से निकाल के ही पनीर को ऐड करें।
तो यहाँ पे देखिए इस तरह से पानी से अलग करके मैंने पनीर इसमें ऐड कर दिए हैं। अब यहाँ पे पनीर को भी हम करीब एक से दो मिनट तक पका लेंगे। तो देखिए पनीर अच्छे से इसके साथ कुक हो चुके हैं। अब इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे fresh cream. तो यहाँ पे मैंने घर की मलाई ले रखी है, आप चाहें तो मार्केट वाली जो क्रीम आती है वो भी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे मलाई ऐड कर रही हूँ। जब आप घर की मलाई ऐड कर रहे हो तो बहुत ज़रूरी हो जाता है कि उसे थोड़ा फेंट लें तभी ऐड करें। तो इस तरह से देखिए इस क्रीम या मलाई के साथ हमें थोड़ा सा इसे मिक्स कर लेना है और बस हमारे paneer methi chaman बनके तैयार है। अब गैस को हम कर देंगे ऑफ और चलिए इसे कर लेते हैं सर्व। तो paneer methi chaman हमारे बन के तैयार है। देखने में लग रहे हैं ना ये बहुत ही लाजवाब। तो रेस्टोरेंट जैसे paneer methi chaman बनाने के सारे टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर दिए हैं। आप भी paneer methi chaman बनाएं। Paneer methi chaman को आप रोटी के साथ, नान के साथ, पराठे के साथ कैसे भी सर्व करें, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगते हैं। तो आपको आज की मेरे paneer methi chaman की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी थोड़ी सी पसंद आई हो तो रेसिपी को लाइक भी करिएगा और साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो उसे सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर क्लिक करें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.